तोश हमाई साथ मौझूद है लखनाउसे और अमित भारत द्वाज दिली से मौझूद है अमित आपका रुख करना चाहूंगी सतेज जैन ये कह रहे हैं कि अब जिनोम सिक्वेंसिंग नहीं हो पाए रही है क्योंकि केस ज्यादा है लेकिन वो ये भी बता रहे हैं कि 10,000 केस अगर देखी अभी संभावना दिली में भी उसी की है जो मॉंबई में हमने देखा वहाँ पर एक दिन में 10,000 केस आ रहे है 24,000 घंटे में दिली में भी संभावना उसकी है किया यहाँ पर रहत्याती कदम क्या उठाए गये है आज लगभग 10,000 cases धिल्ली में आ जाएंगे और positivity rate 10% तक पहुँच जाएगा यानि कि महरास्ट वाले हालात अब धिल्ली में भी होने वाले हैं जहां तक omicron variant की बात है जो पहले ही सद्ध हो चुका है कि लगभग 80% से जादा cases धिल्ली में असल में omicron variant के हैं तो इसी वज़े से genome sequencing को अब sample size में ही रखा जाएगा आने वाले दिनों में private hospitals में भी beds बढ़ाने की बात कही जा रही है 40% से जादा bed capacity बढ़ाई जाएगी COVID-19 के लिए जहां तक lockdown का सवाल है कल ही दिल्ली का disaster management authority जो है उसकी meeting हुई थी और उस meeting में इत्ताए किया गया था फिलहाल red alert जैसे restrictions दिली में नहीं लगाए जाएंगे और night curfew के साथ weekend curfew लगा दिया गया है आपको पता ही है कि अब शुकरवार की रात 10 बजे से लेके सुमवार सुबह 5 बजे तक कोई भी public movement allowed नहीं होगा सिर्फ essential services से जुड़े लोगों को बाहर जाने आने का permission होगा और जो जरूरी सामानों के दुकान है चाहे वो medical stores हो राशन की दुकाने हो उनको चलाने का आदेश दिया गया है इसके साथ ही जो private offices हैं वहाँ पे भी restrictions लगाए गए हैं तमाम private offices जो दिल्ली से चल रहे हैं उनको कहा गया है कि सिर्फ आप 50% स्टाफ को ही office बुलाएं और बाकी को work from home mode में काम कराएं दिल्ली के सरकारी दफ्तरों में काम करने वाले करमचारियों के लिए work from home mode का आदेश जारी कर दिया गया है हलांकि जो जरूरी सेवाओं से जुड़े हुए करमचारी हैं उनको अभी भी दफ्तर जाना पड़ेगा यानि की जो नए restrictions है वो तो लागू हो गए है weekend curfew है night curfew है लेकिन जहां तक lockdown का सवाल है फिलहाल दिल्ली के अलग-अलग मंत्री यही indication दे रही है दिल्ली सरकार यही indication दे रही है कि lockdown तो नहीं लगा जाएगा और कल दिल्ली के स्वासमंत्री सतेंद्र जैन ने इनकार भी किया था lockdown के मसले से और संभावता इसके पीछे वज़ा यही है कि फिलहाल जो hospitalization rate है दिल्ली में वो नहीं बढ़ा है लेकिन हमें अगर केसे 10,000 आने लगते है 24 घंटे में दिल्ली में भी मुंबई जैसे situation हो जाती है जिसके संभावना सतीन जैन जता भी नहीं है तो क्या अब जब मेट्रो 100 फीस दीक शमता के साथ खोलने की बात हो गई तो ऐसे भी खत्रा और बढ़ेगा अगर 10,000 केस उस वक्त आप समझे जब मेट्रों में 50 फीस दीक शमता के साथ लोग जा सकते थे बसों में 50 फीस दीक शमता के साथ बैट सकते थे अब 100 कर दिया गया है 10,000 केस अगर आ जाते हैं तो आप अंदासा लगाईए कि आने वाले एक दो दिन में सिती दिल्ली में क्या होगी निश्चित रूप से और हिल्थ एक्सपर्ट भी इसी बात की तरफ इंडिकेशन कर रहे हैं इशारा कर रहे हैं कि असल में जो ओमाईक्रॉन वेरियंट है जिसकी लहर दिल्ली में आई हुई है यह वैसे भी बहुत तेजी से फैलता है और यह डिल्टा वेरियंट से जादा इसका जो ट्रांस्मिशन रेट है वो कहीं गुना जादा है कल ही हम लोग बात कर रहे थे डॉक्टर शोरेश कुमार जो लन जेपी के डिरेक्टर है वो भी कह रहे थे कि लगभग 18 लोगों तक एक सिंगल इंफेक्टेड पेशेंट 18 लोगों तक को इंफेक्ट कर सकता है यानि कि जो इंफेक्शन का खत्रा है ट्रांस्मिशन का खत्र वो कहीं ज्यादा है उमाइक्रॉन में